हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने channel Baag Bagicha passion and creation में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ पौधों की और किसी क्रिएटिविटी की। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं और मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना करें। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट kalanchoe का प्लांट है, ये देसी kalanchoe है और इसकी जो कटिंग है वो मैंने अपने मामा के घर से ली थी। बड़े ही आराम से कटिंग लग जाती है, लेकिन आज मैं आपको इसका जो propagation है वो Leave के थ्रू बताने वाली हूँ और उसका रिजल्ट भी आपको साथ साथ दिखाऊंगी। अपडेट देखकर आप ज़रूर देखेंगे कि आप भी इस काम को बड़े ही आराम से कर सकते हैं और एक प्लांट से ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये बहुत सारे खूबसूरत कलर में मिलता है, जो इसकी हाइब्रिड वैरायटी है, लेकिन जो देसी होता है वो इसी तरह के छोटे छोटे फ्लावर्स वाला होता है। तो सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे एक हेल्दी सी Leave. नीचे की तरफ से कोई भी हेल्दी और बड़ी Leave आप ले सकते हैं। जब आप Leave को तोड़ेंगे तो उसको ट्विस्ट करके तोड़िएगा ताकि उसका जो डंठल है वो भी साथ में आए। और एक बार में कम से कम तीन चार तो ज़रूर ही लगाएं ताकि आपको सक्सेसफुल रिजल्ट मिले। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं जो आगे का हिस्सा है ये हमें चाहिए, अगर ये डैमेज हो जाता है तो आपका प्लांट नहीं बनेगा और रूट्स रूटिंग भी नहीं होगी। तो आप ध्यान से देख लीजिए कि जो Leave के नीचे का पोर्शन होता है एक डेढ़ इंच का, जिससे वो स्टेम से जुड़ा होता है, हमें वो ज़रूर चाहिए, वो डैमेज नहीं होना चाहिए। तो जब Leave तोड़ेंगे आप तो उसको ट्विस्ट करके तोड़ेंगे तो वो बड़े ही आराम से निकल जाता है। तो ये जो kalanchoe का प्लांट होता है ये बहुत ही इजीली Leave से propagate हो जाता है और आप ज़रूर करिएगा क्योंकि आपको बिल्कुल भी परचेजिंग बाहर से नहीं करनी पड़ेगी। Kalanchoe का पौधा पूरे साल बना रहता है, हालांकि फ्लावरिंग इसमें विंटर्स में ही होती है, लेकिन पूरे साल पौधे का स्वस्थ बने रहना भी एक अच्छी बात होती है। चलिए अब देखते हैं कि हम इन Leave को किस तरह से लगाते हैं, मिट्टी में, soil में कैसे लगाते हैं ताकि उसमें अच्छी सी रूटिंग और नया पौधा बने। Leave से propagate करते हैं तो थोड़ा प्लांट को बनने में टाइम लगता है, लेकिन अगर आप स्टेम से इसको propagate करेंगे तो आप क्या करें, उसके तीन से चार इंच की एक कटिंग ले लें और उसको मिट्टी में उसके दो तीन नोड एरिया गाड़ दें। बहुत ही ईजिली आपकी कटिंग चल जाएगी बिना किसी परेशानी के। दस दिन में ही आपको न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए लगाते हैं इन लीव्स को। जब भी आप Leave लगाएं तो हमेशा किसी स्टिक से होल कर लें मिट्टी में। मैं यहाँ आपको लगा के दिखा देती हूँ। इस तरह से होल करेंगे और जो इसके नीचे वाला पोर्शन है सिर्फ यही मिट्टी में जाएगा। पत्ती आपको मिट्टी में नहीं लगानी है, नहीं तो वो गल के सड़ के ख़त्म हो जाएगी और आपकी प्लांट में रूटिंग भी नहीं होगी Leave में और प्लांट भी नहीं बनेगा। इस तरह से लगाई है जैसे मैंने लगाई है कि जो इसकी जो नीचे वाला एरिया है वो मिट्टी में जाए, बाकी बाहर खड़ा रहे, चाहे आप इसको किसी प्रकार का सपोर्ट दे सकते हैं।
तो इसी तरह से आपको इसको लगाना है, यानी जो नीचे का हिस्सा है वो मिट्टी के अंदर जाए और बाकी हिस्सा बाहर रहे और मिट्टी से टच भी ना हो। मिट्टी से टच होगा तो मिट्टी और जब भी पानी के संपर्क में आएगा तो ये गलना स्टार्ट हो जाएगा। तो बड़े ही आराम से आप नया पौधा बना सकते हैं। अब जो मैंने दो महीने पहले इसकी कट लीव्स propagate की थी, मैं उनका रिजल्ट आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि अगर मैं इसी का रिजल्ट बनाऊंगी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो मैं दूसरा रिजल्ट आपको दिखा देती हूँ। आप यहाँ देखिए, यहाँ पर कितनी बढ़िया रूटिंग हुई है लीव्स में। और अगर आप उसको ऐसे ही लगा रहने देंगे तो धीरे धीरे प्लांट भी नीचे से डेवलप हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, एक बार लीफ लगाने के बाद आप उसको छेड़ेंगे नहीं। जब मैं तो यहाँ आपको दिखाने के लिए दिखा रही हूँ, अदरवाइज मैं भी इसको नहीं छेड़ती और बाद में मैं इनको वैसे के वैसे ही लगा के छोड़ दूंगी जब तक नया प्लांट नहीं बन जाता है। रूटिंग होने के बाद मैं यहाँ पर इसको नया प्लांटर भी प्रोवाइड करा दूंगी, क्योंकि एक एक लीफ को अलग अलग प्लांटर में रखूंगी तो नया पौधा बनने में आसानी रहेगी और मुझे बाद में उसकी शिफ्टिंग की टेंशन भी नहीं रहेगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक शेयर SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे social media पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। साथ ही Instagram पर भी मुझे ज़रूर फॉलो करें। और इसी तरह से बहुत ही बढ़िया बढ़िया कटिंग और लीव्स के थ्रू नए नए पौधे बनाते रहें, ताकि बाहर से आपको पौधे खरीदना पड़े और आपके पैसे।